हिमाचल प्रदेश में 1088 पद पुलिस CONSTABLE के आ गए हैं, तो ये खुशखबरी है एक। और इसमें हम पढ़ेंगे जो हाइट के नंबर इन्होंने अलग से दिए हैं, एग्ज़ाम कैसा होगा, योग्यता क्या रहेगी, और जो हिमाचल के अलावा अन्य राज्य वाले बच्चे हैं क्या वो फार्म भर पाएंगे। देखिए, CONSTABLE की वैकेंसी 708 इन्होंने दी है मेल के लिए और फीमेल के लिए 380। फार्म आपके 4 से 31 अक्टूबर तक भरे जा रहे हैं। फीस जो है वो यूआर के लिए और अन्य राज्य वालों के लिए 600 इन्होंने दी है, ठीक है। अब फीस इन्होंने अन्य राज्य के लिए दी है तो इसका मतलब अदर स्टेट वाले भी फार्म भर पाएंगे। SC, ST, OBC, EWS जो BPL category में हो, ये सब कैटेगरी के लिए फ़ीस कम रखी है, 150 रुपये रखी है। और महिलाओं की तो मौज कर दी, 0 रुपये फीस। इसके बाद देखिए, जो CONSTABLE में वैकेंसी है आपकी 708 मेल की, उसकी कैटेगरी वाइज जो है इन्होंने अलग अलग बता दी है। जैसे आप देख रहे हैं यूआर की है तो 208 है, उसमें एससी की 101, एसटी की 20, ओबीसी की 81 आपकी, और ईडब्ल्यूएस की 68। ये जो है WFF हो सकता है आप ना समझते हो, ये वार्ड्स ऑफ फ्रीडम फाइटर, स्वतंत्रता सेनानी जो थे हिमाचल में, उनके जो बच्चे पोते वगैरह वो हैं उनके लिए है ये। इसके बाद नेक्स्ट आपकी फीमेल की वैकेंसी देखेंगे 380, तो इसमें आपको दिख रही है यूआर की 104, SC 46, ST 13, OBC 38, EWS 32 vacancy. और इसमें आपकी WFF, BPL वगैरह, एक्स सर्विसमैन वगैरह अलग अलग वैकेंसी आ जाएंगी। और ये HG का मतलब अगर किसी को कन्फ्यूज़न हो तो ये बेटा है होमगार्ड, तो होमगार्ड में लगे हैं उनके लिए अलग से वैकेंसी है, रिजर्वेशन है। अब आगे मैं एज की बात करूँ तो एज इन्होंने बताया कि 18 से लेकर 26 साल, 26 साल दी है, 25 होती थी, एक साल बढ़ाया है इन्होंने, रिलैक्सेशन दिया है। और 1 जनवरी 2024 को काउंट होगी, तो ये भी एक फ़ायदा है, ठीक है। हाँ, योग्यता आपकी 12वीं, अब इन्होंने ये कहा है कि 10वीं और 12वीं हिमाचल से होनी चाहिए आपकी। इन्होंने ये नहीं कहा कि आप हिमाचल के ही होने चाहिए, ये नहीं कहा, यानी कि अन्य राज्य वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, जैसा फीस में दिया है उन्होंने भी, अन्य राज्य वाले किसी भी कैटेगरी के होंगे 600 रुपये फीस लगेगी। पर यहाँ पे आके इन्होंने दिया है कि 10वीं जिन्होंने हिमाचल से कर रखी हो वो भर पाएंगे, अगर जिन्होंने 10वीं और 12वीं अन्य राज्य से कर रखी है वो नहीं भर पाएंगे, ठीक है। बट हाँ, कोई हिमाचल का बंदा है वो दिल्ली जाके पढ़ाई किया और उसने 10वीं 12वीं दिल्ली से किया तो वो भर पाएगा। अगर उसके पास रेजिडेंट सर्टिफिकेट है हिमाचल का तो वो भर पाएगा, बेशक उसने बाहर से की हो। पर बाहर वाले स्टेट वाले हैं तो वो तभी भर पाएंगे जब उन्होंने हिमाचल से की हो। यानी एक लिंक ज़रूरी है, या तो आप हिमाचल के होने चाहिए, ठीक है, डोमिसाइल हो, या फिर आप वहाँ पढ़े होने चाहिए। थोड़ी सी ये छूट दी है, कई राज्य तो ये भी नहीं देते।
चयन प्रक्रिया, आपका फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, हाइट और चेस्ट मापी जाएगी। हाइट में जिनकी ज़्यादा हाइट होगी इनको ज़्यादा अंक मिलेंगे, मैक्सिमम 6 अंक। और फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट में आपकी दौड़ और जंप वगैरह होगा। रिटर्न की अगर बात करूँ, रिटर्न में आपके 90 अंक हैं, 2 घंटे का होगा। डीवी में आपको एनसीसी का सर्टिफिकेट दिखाते ही आपको 1, 2 और 4 अंक ए, बी और सी सर्टिफिकेट के लिए मिल जाएंगे। फिर मेडिकल होगा। अब इसमें देखिए आपकी इन्होंने हाइट जो रखी है वो कितनी रखी है। अगर मैं यहाँ पे मेल की बात कर रहा हूँ, मेल जो है वो देख ले, मेल की हाइट जो है 5'6 होनी चाहिए, ठीक है, एलिजिबिलिटी के लिए। और जो चेस्ट है वो 31 से 32 आपकी इंच है, ठीक है, ये रख दी। अब इसके बाद इन्होंने SC ST वालों को, फिर OBC को, इनको थोड़ी थोड़ी हल्की हल्की कहीं ना कहीं छूट दी है। इसके बाद मैं आगे चलूँ, पे बेसिक आपकी 20,200 होगी, तो कुल पे मान के चलो 40 के आसपास पहुंच जाएगी भत्ते वगैरह मिला के। फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट जो होगा उसमें जब हाइट मापेंगे आपकी, तो अगर आप 6 फुट के हुए तो आपको सीधा 6 अंक मिल जाएंगे एक्स्ट्रा, 6 अंक रिटर्न एग्जाम के लिए मिलेंगे ये फाइनल सिलेक्शन में। अच्छा, अगर मैं बात करूँ फीमेल की, है ना, फीमेल को हाइट कम चाहिए, फीमेल को हाइट चेस्ट चाहिए ही नहीं, हाइट कम चाहिए। ये है आपकी हाइट 5 फुट 2 इंच चाहिए, ठीक है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन 12वीं और 18 से 26 एज है। फिर आपको SC ST को मिलेगी 18 से 28 की 2 ही साल की छूट। OBC को मिलेगी आपके 18 से 28, 2 ही साल की छूट मिल पाई है यहाँ पे। होमगार्ड को 29, होमगार्ड SC ST को भी 29। अच्छा, इसके बाद अगर आप हाइट के नंबर लेना चाहती हैं तो 5'8 अगर हाइट है किसी लड़की की, उसके पास तो 2 ऑप्शन होते हैं। 5'8 से ज़्यादा है, हिमाचल की लड़कियां खूबसूरत भी होती हैं, ठीक है ना, पहाड़ी इलाकों में, और 5'8 अगर हाइट हो तो आप बॉलीवुड इंडस्ट्री में भी जा सकती हैं और बाद में फिर आप कंगना रनौत की तरह मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी बन सकती है, वो भी आपके हिमाचल प्रदेश से हैं। तो देख लीजिए, आपको 6 अंक लेने हैं 5'8 हाइट पे या मॉडलिंग में जाना है। अब आपका देखिए दौड़ धूप वगैरह ये भी यहाँ पे करना पड़ेगा, ठीक है। 1500 मीटर की दौड़ 5.5 मिनट में है और 1.35 मीटर का हाई जंप है, 4 मीटर का लॉन्ग जंप है, 100 मीटर की 14 सेकंड में दौड़ है। अच्छा, महिलाओं के लिए कम होगी वो मैं बताता हूँ। एनसीसी के आपके 1, 2 और 4 अंक हो जाएंगे, ट्रेनिंग आपकी 9 महीने की होगी। अब महिलाओं की दौड़ इन्होंने रखी है 800 मीटर की 3 मिनट 45 सेकंड में, हाई जंप 1.1 और 100 मीटर रेस 17 सेकंड में, और ब्रॉड जंप जो लॉन्ग जंप है वो 3 मीटर में।
सिलेबस की अगर मैं बात करूं तो सिलेबस इन्होंने ये नहीं बताया कि कौन सी चीज़ कितने नंबर की आएगी, ये भी नहीं बताया कि क्या क्या आएगा। पुराने जो पेपर हैं उनके पैटर्न के आधार पर जो हमने अंदाज़ा जहां मिल पाया वो लगाया है कि यहाँ पे English, Hindi, math, science, reasoning, GK, Himachal GK, current, ये सब आएगा जो कि नॉर्मल किसी एग्जाम में आता है। अच्छा, नेगेटिव मार्किंग 1/4 रहेगी, 90 प्रश्न आएंगे, 90 अंक मिलेंगे। बाकी 10 अंक का क्या होगा, वो 4 एनसीसी के हैं, 6 हाइट के हैं, तो टोटल 100 हो गए। 2 घंटे का समय मिलेगा और इसमें आपको एक ऑप्शन ज़रूर भरना है नेगेटिव से बचने के लिए। तो आपको क्या करना है, या तो ए भरो या बी भरो या सी भरो या डी भरो। अगर आप क्वेश्चन को छोड़ना चाहते हैं कि मैं तो कोई सा नहीं भरूंगा, मुझे नहीं आता, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग है, तो फिर आप क्या भरोगे, छोड़ने की बजाय ई भर दोगे। ई का मतलब आपने नहीं अटैम्प्ट किया, आपको नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। तो अभी के लिए बेटा इतना ही। आपको ये जानकारी कैसी लगी आपको इस कमेंट बॉक्स में थोड़ा कुछ सेकंड का समय देके ज़रूर बताना है। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, स्पेशली जो बच्चे हिमाचल या आसपास के हैं उन तक आप ज़रूर पहुंचाएं, या ऐसे कोई फेसबुक पेज पे इसमें हमारी मदद करें। नोटबुक से आप जुड़ सकते हैं यूट्यूब, टेलीग्राम और व्हाट्सएप चैनल पे। सबके लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, और चैनल पेज पर जाएंगे तो चैनल पेज पे भी आपको अबाउट में मिल जाएंगे। All the best.